नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे एक ऐसे ATM के बारे में जिससे कि चावल और गेहूं निकलेगा। हम सभी लोग अपनी दैनिक दिनचर्या को पूरा करने के लिए ATM से पैसे तो ज़रूर निकालते होंगे, लेकिन ज़रा सोचिए अगर ATM से पैसे की जगह पर अनाज निकलने लगे तो क्या होगा। यह आप कहेंगे कि यह एक कोरी कल्पना है, ऐसा संभव हो ही नहीं सकता। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि देश में इस तरह के ATM की शुरुआत हो गई है जिसमें आप पैसे की जगह पर अनाज निकाल सकेंगे। आपको बता दें कि उड़ीसा में इस तरह के ATM की शुरुआत करने की प्रक्रिया आ गई है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि उड़ीसा में बहुत ही जल्द grain ATM आपको दिखाई देने लगेंगे। शुरुआत में इस ATM की शुरुआत पायलट प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि इस ATM में जब आप आधार कार्ड और राशन कार्ड का नंबर डालेंगे तो ATM में आप अनाज पाएंगे। बता दें कि पायलट प्रोजेक्ट के तहत सबसे पहले इसे उड़ीसा के भुवनेश्वर में इस योजना की शुरुआत की जा रही है। इस योजना की शुरुआत को लेकर बोलते हुए उड़ीसा के खाद्य आपूर्ति एवं उपभोक्ता कल्याण मंत्री अततु सव्याची ने बताया है कि उड़ीसा हितोधिकारियों यानी कि जो अनाज पाने वाले लोग हैं को grain ATM के द्वारा राशन दिए जाने की तैयारी की जा रही है। प्रोजेक्ट के तहत पहले चरण में शहरी अंचलों में ये ATM स्थापित होंगे। साथ ही साथ अगले चरण में प्रदेश के सभी जिलों में grain ATM लगाने की योजना बनाई जा रही है। प्रदेश के मंत्री ने बताया कि grain ATM से राशन लेने के लिए प्रदेश के हिताधिकारियों को एक विशेष कोड कार्ड दिया जाएगा। grain ATM मशीन पूरी तरीके से टच स्क्रीन होगा जिसमें कि बायोमेट्रिक सुविधा उपलब्ध होगी। यहाँ हिताधिकारियों को अपना आधार नंबर और राशन कार्ड नंबर दर्ज करना होगा। इसके बाद ATM से लाभार्थियों को अनाज मिल जाएगा। अधिकांशतः हिताधिकारी यानी कि अनाज उठाने वाले को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम और राज्य खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम के तहत चावल उपलब्ध करवाया जाएगा। आपको बता दें कि ओडिशा की सरकार ने साल 2021 में विश्व खाद्य कार्यक्रम के तहत अनेक साझेदारी और समझौतों पर हस्ताक्षर किया था, जिसमें कि धान की खरीद, grain ATM, smart mobile storage unit शामिल था। आपको बता दें कि देश का पहला grain ATM haryana के गुरुग्राम में शुरू किया गया था। इस मशीन को भी विश्व खाद्य कार्यक्रम के तहत ही लगाया गया था। बता दें कि इस मशीन को automated multi commodity grain dispensing machine भी कहा जाता है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि जिस तरह से PDS दुकानों पर लंबी लंबी लाइन लगती रही है, इस ATM के लग जाने के बाद से लोगों को एक बड़ी समस्या का निराकरण हो जाएगा। ऐसे में अब इस बात की उम्मीद की जा रही है कि जिस तरह से इसे पायलट प्रोजेक्ट के रूप में उड़ीसा में शुरू किया गया है, ऐसे ही इसे बिहार के साथ साथ देश के लगभग सभी राज्यों में इसकी शुरुआत की जाए ताकि लोगों को लंबी लाइन में न लगना पड़े और PDS दुकानों में अनाज कम मिलने की जो शिकायतें मिलती रही है उससे भी लोगों को छुटकारा मिल सके। कई तरह की शिकायतें मिलती रही जब PDS दुकानों में अब जब बायोमेट्रिक सिस्टम लगा है तब थोड़ी तो राहत ज़रूर मिली है, लेकिन उससे पहले जब राशन कार्ड पे उनका सिग्नेचर करना होता था या फिर थंब लगाना होता था तो ज़बरदस्ती 2 महीने या 3 महीने का थंब लगवा लिया जाता था। इस तरह की कई शिकायतें जो है मीडिया में आती रही, लेकिन अब जो ये grain ATM का मामला सामने आया है, इसके बाद से राशन कार्डधारियों को वाजिब उनका अनाज जो है वो मिल सकेगा। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसी खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।